शब्दकोश। कठिन, विस्फोट, आग, अनुसंधान, आविष्कारक। सभी को हेलो। क्या आप सभी जानते हैं कि संस्कृति का क्या अर्थ होता है? इसके दो अर्थ होते हैं। पहला मैं आपको एक उदाहरण देकर समझाता हूँ। बधिर जनों की अपनी संस्कृति होती है। वे एक दूसरे के साथ संप्रेषण के लिए सांकेतिक भाषा का प्रयोग करते हैं। उनके जीवन के अनुभव लगभग एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। वे सांकेतिक भाषा में बातें करते हैं और सभी एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं। उनके अनुभव भी एक समान होते हैं। उनकी संस्कृति केवल एक देश में ही नहीं, बल्कि पूरे विश्व में एक समान होती है। क्योंकि वे लोग बधिर होते हैं, इसलिए वे सुन नहीं पाते। वे अपनी आंख और हाथों के सहारे अपनी सारी बातों को व्यक्त करते हैं और बाहर की बातें ग्रहण करते हैं। उनकी संस्कृति का अपना एक महत्व होता है। ठीक इसी प्रकार हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्म के लोगों की अपनी अपनी संस्कृति होती है। संस्कृति शब्द का ये पहला अर्थ था। इसका दूसरा अर्थ भी है। मैं आपको बताता हूँ। मैं इसका आपको एक उदाहरण देता हूँ। लोग दो प्रकार के होते हैं। कुछ लोगों को पूर्ण रूप से उचित शिक्षा मिलती है और कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं होते हैं। यदि हम इन दोनों प्रकार के लोगों में तुलना करें, जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते हैं उनका व्यवहार दूसरों के प्रति सही नहीं होता, उन्हें उचित शब्दों का प्रयोग करने की बिल्कुल भी समझ नहीं होती। इस प्रकार के लोग असभ्य होते हैं जो दूसरों का हमेशा निरादर करते हैं। और जिन लोगों को बचपन से ही उचित शिक्षा मिलती है, उन्हें लोगों से ठीक तरह से बातचीत करने की समझ होती है, सही गलत का ज्ञान होता है। उनका आचरण सही होने की वजह से वे सभ्य कहलाते हैं। ऐसे लोगों के साथ यदि कभी कठोर व्यवहार होता है तो वे अपनी बातों को विनम्रतापूर्वक दूसरों के सामने रखते हैं और बड़े ही समझदारी से समस्याओं को सुलझाते हैं। ऐसे लोगों में विनम्रता होती है और ऐसा स्वभाव रखने वाले लोग ही संस्कृत कहलाते हैं। ये था संस्कृति का दूसरा अर्थ। इस पाठ में एक और शब्द की बात कही गई है, Civiliza, जिसे हम सभ्यता कहते हैं। इसका क्या अर्थ है? प्राचीन काल में जब इस संसार में मनुष्य की रचना नहीं हुई थी तो यहाँ पर फल फूल, पेड़ पौधे, पशु पक्षी और विभिन्न प्रकार के जीव जंतु थे, जिसे हम प्रकृति कहते हैं। उस समय सभ्यता नहीं थी। प्राचीन काल में जब कुछ लोग समूह में एकत्रित हुए तो उनमें सभ्यता पाई गई। संसार में जब मानव जाति का जन्म हुआ होगा तो क्या वे खामोश रहे होंगे? नहीं, उनमें कुछ न कुछ करने की व्याकुलता रही होगी। अपना पेट भरने के लिए किसी ने खाने की खोज की होगी, जिसे सभी लोगों ने अपनाया होगा। प्यास लगने की वजह से किसी ने यह पता लगाया होगा कि किस प्रकार एक पत्ते में पानी को डालकर उसे पीने से प्यास बुझाई जा सकती है। इस प्रकार धीरे धीरे संसार में बदलाव आता गया। उस वक्त पानी पीने के लिए क्या अगले ही दिन लोगों द्वारा पानी का ग्लास बनाया गया होगा? नहीं, परिवर्तन होने में कई साल लग जाते हैं। मैं इसका एक और उदाहरण देता हूँ। प्राचीन काल में आदि मानव हुआ करते थे। मैं यहाँ वानरों की बात नहीं कर रहा हूँ। आदि मानव वानर की भांति दिखाई पड़ते, उनके शरीर में धीरे धीरे परिवर्तन आया, फिर मानव जाति का विकास हुआ, जिसे हम जैविक विकास कहते हैं। प्राचीन काल में क्या इस संसार में तकनीकें थी? नहीं। लोगों को आपस में मुलाकात करने के लिए एक दूसरे के पास जाना पड़ता, एक जगह इकट्ठा होकर वे आपस में मिलने का आनंद लेते। पर आज स्थिति पूरी तरह बदल चुकी है। हमारे पास अनेक तकनीकें हैं। हम एक दूसरे से फ़ोन कॉल और वीडियो कॉल के ज़रिए बातचीत कर सकते हैं। इस प्रकार प्राचीन युग और आधुनिक युग के बीच बहुत परिवर्तन आया। इसे हम सभ्यता कहते हैं।